नमस्कार दोस्तों। सो पाँच सौ और दो एक हज़ार रुपये के नोट बंद होने के बाद आज तीन या चार दिन हो गए हैं और हम सब जानते हैं कि जिस तरीके से आम जनता परेशान हो रही है और बैंकों के बाहर लाइन है, गरीब जो है वो वैसे ही परेशान हैं because उनके पास छुट्टा नहीं है और NOTES जो हैं वो चल नहीं रहे हैं। दो दो तीन तीन घंटे बैंक में रुकने के बाद चार हज़ार रुपये मैक्सिमम आपको मिल सकते हैं। अ, मैं आप सबको बधाई देता हूँ कि आप इस हार्डशिप और मेहनत कर रहे हैं और देश की तरक्की के लिए जो भी स्टेप्स उठाए जाएँ वो बहुत अच्छे हैं। अ, कुछ जो है लोग मजबूर हैं जिनके पास बैंक खाते नहीं हैं, कईयों के पास आईडीज़ नहीं हैं, कुछ गरीब लोग हैं जो परेशान हो रहे हैं और मैं समझ सकता हूँ कि it's very tough. दूसरी तरफ जो मीडिया है, कुछ BJP के जो साथी हैं, जो उनके नेता हैं, वो इसे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र MODI का मास्टर स्ट्रोक कह रहे हैं। उनके जो चमचा चैनल्स हैं वो उसको नरेंद्र MODI का surgical strike on BLACKMONEY वो बता रहे हैं। तो सबसे पहले अ, मेरी जो ये वीडियो है वो एक्चुअली इस बात के लिए है कि अ, इसमें काफ़ी गलत धारणाएँ हैं और गलत संदेश है कि इससे BLACKMONEY कंट्रोल में आएगी। अ, शायद मेरी जानकारी इतनी ज़्यादा नहीं है कि मैं इस पर कुछ भी कमेंट कर पाऊँ, लेकिन इतना जो बेसिक है वो मुझे पता है कि सन 2004 में मनमोहन Singh Government जब थी, उस समय Manmohan Singh as a prime minister चाहते थे कि 2005 से पहले के जितने भी नोट हैं उसे एक्सचेंज किया जाए। जो भी 500 के नोट 2005 से पहले बने हैं वो एक्सचेंज किए जाएं एक नए NOTES के साथ, ताकि BLACKMONEY या नकली नोटों पे काबू किया जा सके। उस समय BJP इसके सख्त खिलाफ थी, जैसे कि वो हर उस प्रोग्रेसिव चीज़ के खिलाफ होती थी जो कि अब उनके लिए एक मास्टर स्ट्रोक है। जैसे जीएसटी, पहले 10 साल वो उसके अगेंस्ट रहे, अब जीएसटी उनका सबसे ब्रह्म ब्रह्म जिसे कहते हैं शास्त्र है, शस्त्र है, ब्रह्मास्त्र, सॉरी मेरी हिंदी इतनी अच्छी नहीं है, पंजाबी मुझे अच्छी तरह आती है लेकिन हिंदी में बेहतर बात करने की कोशिश कर रहा हूँ, सो आपकी माफ़ी। सो जीएसटी का एग्जांपल है, मनरेगा जो था उस पर काफ़ी प्रधानमंत्री MODI ने मजाक बनाया था पार्लियामेंट के बीच में, लेकिन एक साल के बाद ही उसे कहा था ये राष्ट्रीय सम्मान है और ये वर्ल्ड इसको मान रहा है। तो जहाँ तक पाँच सौ रुपये और एक हज़ार रुपये के नोट की बात है, सो 2014 में सिर्फ एक्सचेंज की बात थी, उसमें कैंसिल करने का कोई प्लान नहीं था। उस समय मन BJP की तरफ से मीनाक्षी लेखी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें उन्होंने बिल्कुल ही क्लियर वर्ड्स में कहा था कि ये BLACKMONEY पे इस पे बिल्कुल कंट्रोल नहीं किया जा सकता, इस तरीके से नोट बदलना गरीबों पे लात मारने के बराबर है और गरीब लोग, आम औरत और आम आदमी ही इससे परेशान होंगे।
उन्होंने ये भी कहा था कि जिस तरीके से यूपीए गवर्नमेंट कर रही है उससे जो बड़े लोग हैं, जो अमीर लोग हैं, वो पहले ही अपने पैसे को टिकाने लगा देंगे या इसका तोड़ ढूंढ निकालेंगे। अमीर लोग पहले ही लोगों को हायर कर सकते हैं कि वो अपने नाम पर पैसे जमा करा कर एक्सचेंज कराएं। सो जो कुछ मीनाक्षी लेखी जी ने BJP स्पोक्स पर्सन की हैसियत से कहा वो शायद आज की डेट में भी उतना ही सच होना चाहिए। उस समय नोट बंद करने की बात नहीं हो रही थी, सिर्फ और सिर्फ एक्सचेंज की बात थी, जिस पे इन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उन्होंने कहा था कि आम जनता इसमें त्राही त्राही फैल सकती है और लोग परेशान होंगे, ये गरीब मार है। लेकिन अब जब आप खुद गवर्नमेंट में हैं तो जैसे कि हम सब जानते हैं कि BJP थूक कर चाटने में मशहूर है और MODI जी तो ख़ास तौर पे हर चीज़ पे पहले थूका है और अब उस चीज़ को चाट रहे हैं। पाकिस्तान को लेकर उनके जो रूल्स हैं, सर्जिकल स्ट्राइक जो है वो इन्होंने दिखाई है मीडिया में, बट सच्चाई दो चार साल बाद ही वापस बाहर आएगी। लेकिन ओवरऑल हर चीज़ जिसके वो ख़िलाफ़ थे when Congress is in power, अब हर चीज़ वो कर रहे हैं। तो मैं ज़्यादा ना कहते हुए आप सबके साथ वो वीडियो भी शेयर करूंगा जो इस मेरी बात ख़त्म होने के बाद मीनाक्षी लेखी का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस था वो आप देख सकते हैं और किस तरीके से उसको अपोज किया। सो मुझे पर्सनली समझ नहीं आता कि दो साल में ऐसा क्या बदल गया है कि जिस चीज़ के आप खिलाफ थे अब उस चीज़ के बारे में आप उसको मास्टर स्ट्रोक कह रहे हैं एंड उसकी तारीफ़ कर रहे हैं। सो प्लीज़ आप खुद डिसाइड करें और अगर आपको लगता है कि BJP और सेंट्रल गवर्नमेंट एक बिल्कुल दोगली सरकार है तो आप बिल्कुल इस वीडियो को शेयर करें और लोगों के सामने सच्चाई लानी चाहिए। लोगों को पता होना चाहिए कि किस तरीके से हर चीज़ के ख़िलाफ़ जाकर आप ये कर रहे हैं। कुछ लोग सोचेंगे मैं कांग्रेसी हूँ, मैं आम आदमी की तरफ हूँ। सो मैं पर्सनली उस इंसान को वोट देना पसंद करता हूँ जो कि मेरे सोसाइटी में, मेरे शहर में अच्छा काम करे। मैं इस समय कनाडा में हूँ, ना कि INDIA में, लेकिन मैं भी एक हिंदुस्तानी हूँ, मैं एक भारतीय नागरिक हूँ और मुझे पूरा हक है इस बारे में बात करने के लिए। सो भक्तों, वीडियो देखने के बाद आप जितना भी गाली देना चाहें बिल्कुल दीजिए, आप अपनी औकात दिखाएं और मीनाक्षी जी का प्रेस कॉन्फ्रेंस जरूर देखें। धन्यवाद।
मुझे मुझे नहीं मालूम कैसे मददगार हो गया। मुझे ये मालूम है कि जो गरीब देहात में बैठा है, जो दूर दराजों के इलाकों में ट्राइबल बैठा है, उस तक ये खबर भी नहीं पहुंचेगी और जब वो सामान खरीदने दुकान में या शहर में या कस्बे में जाएगा तो उसको पता चलेगा कि मेरा नोट चलता नहीं है। या जब वो बेटी की शादी करने के लिए उस इकट्ठा किया हुआ पांच हजार दस हजार रुपए को बाहर निकालेगा तो पता चलेगा कि उसके पास वो नोट जो है अपनी बेटी की शादी करने के लिए पैसा नहीं है। लेकिन और और इससे इससे जो व्यवस्था है, आपकी जीडीपी से ज्यादा बड़ा पैसा इस देश के बाहर रखा हुआ है, तो जो लोग बड़े बड़े स्कैम्स करके बड़े बड़े घोटाले करके इस देश के बाहर पैसा ले गए हैं, जो अपनी अपनी पैसे को डॉलर के रूप में, स्विस फ्रैंक के रूप में या डॉयच मार्क के रूप में इन्वेस्ट करते हैं, उनकी कमाई पर या उनकी अर्थव्यवस्था पर कोई फर्क नहीं पड़ने जा रहा है। मैं ये प्रश्न उठा रही हूं।